डाउनलोड करें एस्ट्रो सेज कुनली एप और तुरंद पाएं 50 पेशी कुनली बिल्कुल मुफ्त के लिए कैसा बीतने वाला है चाइल्डियन नुमेरलोजी के आधार पर देखेगा तो जी लेटर जो है वो थर्ड पूजिशन पर आता है तीन नंबर नुमेरलोजी में ब्रहस्पति का होता है तो इसका मतलब हुआ कि अगर आप जी इनिशल के हैं तो आपके लिए और बुजनस फ्रंट पे आपकी लाइफ कैसे बीतने वाली है ये साल करेर के लिहाज से थोड़ा बहुत रुकावटों भरा हो सकता है लेकिन ये रुकावटे आप ही दूर करेंगे कोई बाहर से नहीं आएगा आपको अपने काम को सही टाइम पे पूरा कर लेना होगा इस पूछ भी होगी आपकी और अगर आप बिजनस करते हैं तो आपके क्लाइंस से आपको अच्छे फीडबाक्स मिलेंगे और आपके इसके बाद बिजनस में और तेजी आएगी रफ्तार आएगा इस साल कोई भी नया काम शुरू करने से आपको बचना होगा आप अपनी बी रुकावटे आएंगी जो आती है नाचरल है और इन रुकावटों को दूर करने कोई बाहर से नहीं आएगा ये आप खुद करेंगे कैसे करेंगे प्राब्लम्स आ रही है सारी चीजों को दरकिनार कीजिए बैठ जाईए सास लीजिए गहरी सास दस गिनिए उसके बाद उ पोचना क्या है सॉल्यूशन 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 तो प्राब्लम आ गई है इसका ये सॉल्यूशन हो सकता है इसका ये भी सॉल्यूशन हो सकता है प्राब्लम क्रियेट हो गई अब करना क्या है अब सॉल्यूशन निकालना है जो आपको निकालना है तो कीजिए आज भी आप ही निकाल लिएगा, दस दिन बाद भी आप ही निकाल लिएगा, तो जितनी देर से निकाल लिएगा नुकसान आपका है, इसलिए बहतर है कि प्राबलम के उपर मातम मनाने से बहतर है, सॉल्यूशन ढूंडिया, काम कीजिए, खैर, अब परामर्श आपको अगर हमसे कुछ चाहिए, इससे जुड़ी हुए, इस्ट्रोलोजिकल, तो हम बैठे हैं इसके लिए, आप हमें कॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मुहया करबा दूंगी, चलिए, बैबाईक जीवन आपके लिए कैसा बीतने वाला है, ये भी आपको बता दूँ, आपकी शादिशुदा जन्दिगी इस साल काफी सुखद रहने वाली है, और अगर आपकी मैरेड लाइफ सुखद है, अगर आपको परिवार का सपोर्ट ह तो आप कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम होती है, उस प्रॉब्लम को दरकिनार करके यूँ ही आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि फैमिली जो है, वो सबसे बड़ी सिपोर्ट सिस्टम होती है, आपका साथ ही आपको इस बात का हैसास भी कराएगा, सच्चे दिल से चाहेगा, हर काम में आपका हाथ बटाएगा, लेकिन इसकी आप कदर कीजेगा, आम तोर पर क्या होता है, कि जब आपको प्यार मिलता है, जरूरत भर मिलता है, या जरूरत से ज्यादा मिलता है, तो आप उसकी कदर नहीं करते हैं, जब नहीं मिलता है, तो फिर आप मिस्स करने लगत से तकरीबं डेर साल से ये तकलीफे चली आ रही थी वो आप दूर हो जाएंगी आप अपनी साथी के साथ खुल कर बातें करेंगे और इस साल आप अपनी जीवन साथी के साथ मिलकर ट्राविलिंग भी करेंगे आपको ये मज़ा भी आता है करने में थोड़े खर्चे हो सकते हिससे लेकिन रिष्टों के लिए ये एनरजी का काम करेगी रिजूविनेट हो जाएंगे आप रिवाइव हो जाएंगे आपकी लाइफ साथी के साथ किसी तरह की चालाकी नहीं करनी है साथी से कौन चालाकी करता है लेकिन भी अगर कर रहे हो किसी भी तरीके की तो मत कीज साथ ही तो होता है हर चीज में आपका साथ देने वाला उनसे कैसी चाला की उनसे कैसी का निगनेस एनिवेज गलत फैमियों को भी बढ़ने मत दीजेगा नहीं तो मनमुटाव हो सकते हैं यह जो मिसंडरस्टैंडिंग्स है न यह इतना मिस करवा देती है चीजों को रिष्ट में हमेशा ताज़की रखेगा स्टूडेंज आपका इंतजार खत्म अगर आपके लिटर आपके नाम का नाम का पहला अक्षर जी है अगर आपके नाम का इनिशल जी है तो लीजे आपके लिए है यह 2020 के प्रेडिक्शन एडुकेशन के सेक्टर में आपके लिए यह ठीक ठाक वक्त रहने वाला है जो भी काम आप करेंगे जो पढ़ाई करेंगे इसमें मेहनत कीजेगा मेहनत तो लगती ही है तभी आपको अच्छे रजल्स मिलेंगे यदि आप शॉटकट अपनाने की कोशिश करेंगे तो ये वो टाइम नहीं है जब आपको शॉटकट अपनान अगर स्कॉलर्शिप मिलने के संभावना है या इससाल अगर आप स्कॉलर्शिप के लिए वेट कर रहे थे तो इंतजार खत्म हो जाEMA मिल सकती है अपनी टीचर्स में तॉर के संपर्क में वे फाइदा देंगे वो आपको मार्गकदर्शन तो मिलेगा ही और भी कई तरीके के फायदे होंगे सीनियर्स हमें हमेशा हर समय कुछ न कुछ नया सिखाते हैं बशरते कि हमें इस चीज की परक होनी चाहिए पहचान होनी चाहिए और हम सीख क्या रहे हैं इस चीज की समझ भी होनी चाहिए चलिए लव लाइफ कैसी बीते गया आपकी बता दूँ तो प्रेम हम हर किसी को पसंद है आपको खुद को पसंद है तो आप पार्टनर पे ऐसी पाबंदियां क्यों लगाते हैं अपने रिष्टे को एक खुले तोर पर रखिए प्लाटफॉर्म भी खुला होना चाहिए और सांस लेनी की आजादी दीजे पार्टनर को अगर आप महिला है तो पुरुष को आजादी दीजे पुरुष है तो महिला को आजादी दीजे बश शर्ते की दोनों इस आजादी का नाजायस फाइदा ना उठाएं साथ नहीं रहना अलग हो जाईए वो बहतर विकल्ब है लेकिन साथ रहके एक दूसरे को चीट करना इसका खाम्याजा यकीन म लगता है इसका आपको खाम्याजा नहीं बुगतना पढ़ेगा बुगतना पढ़ेगा और बहुत बुरे तरीके से ब्हुतना पढ़ेगा आपको एहसास भी नहीं होगा कि इतना भी बुरा हो सकता है खैर इसलिए खांदा रही है च्थत टो पनी लवमेंट के साथ आप को ये मौका मिलेगा आपके रिष्टे थोड़े और मजबूत होंगे पहले से आपके प्रेमी के परिवार के लोगों के सामने आपकी अच्छी छवी बनेगी इसकी वज़स से आप प्यार के रिष्टे को शादी के बंधन तक भी ले जाने में कामियाब हो सकते हैं अपने अलधन संबंधी दिक्कते आपको मिल सकती हैं जिसकी वज़स से आप मांसी क्रूप से कुछ परिशान रहेगा और किसी करीबी से आपको आर्थिक साहेता मिलने की उमीद है लेकिन ऐसी साहेता की गुंजाईश आने ही क्यों देनी है मेरा कहने का मतलब यह है कि आप अपनी जब फाइनेंस आप डिजाइन करते हैं बजटिंग करते हैं तो ऐसे करिए ना कि आप उसमें पूरी तरीके से फिट हो जाए या वो बजट आपके लिए पूरी तरीके से फिट हो किसी से उधार लेना किसी को उधार देना बहुत अ अगर आप वियापारी हैं अगर आपके नाम की शुरुवात जी से होती है तो आप इस साल विदेशी डील से फाइदा पाएंगे और कोई बड़ी डील क्रैक आप कर सकते हैं धन प्राप्ति के इस लिहाज से अच्छे योग हैं साल के मध्य में थोड़ा आपको समल कर रहना ह क्योंकि इस दौरान अंचाहे खर्चे हो सकते हैं भाई बहन इस साल आपको financial help करेंगे और आपके friends पर आपको financial help कर सकते हैं लेकिन ये होगी help तो आज नकल आपको ये return करनी ही है तो कोशिश कीजेगा कि ऐसी help लेने की नौबत नहीं आए स्वास्तिके लिहाज से आपको क्या करना है तो आपको इस साल कान, छाती और पेट पे कुछ दिकत हो सकते हैं शरीर के इन अंगों को इस साल विशेश ध्यान की ज़रूरत है तो इसको ध्यान दीजेगा अपनी सेहत को दुरस्त रखने के लिए योग कीजे ध्यान कीजे इ तो ऐसी जगे पेखाए जो थोड़ी हाईजनिक हो क्योंकि आप अगर बाहर खाते हैं तो वहाँ पर ना आपको अच्छा स्वाद मिलता है ना सेहत मिलती है फिर भी बाहर खाना पढ़ता है तो पढ़ता है तो स्वाद ना सही सेहत का ही लिहाज कर ले तो इस वज़े से थ हम रत्य उन्चे मंतर का जाब करना है जादा नहीं सरफ 108 बार आपको यह जाब करना है एक मला और उसके बाद जो आपके जीवन में खुशहाली आएगी वो देखिएगा आप यह देखने लाइक होका तो आपको बता दिया कि आपको यह 2020 कैसे बीटने वाला है आपको क्या न उनके फाइदे की चीज़ आसे बहुत कम लोग होते हैं ऐसा बहुत कम प्रोफेशन होता है जो आपके फाइदे के लिए खुद बैठकर जानकार्या दे रहा होता है तो इससे आपका फाइदा है आपको मिलने वाले फाइदे का लाब उठाईए नोटिफिकेशन बेल के सा सब्सक्राइब कर लिजे चैनल, वीडियो लाइक कर लिजेगा, अगर कमेंट करने की इच्छा है तो कमेंट में कुछ पूछना चाहते हैं, इसके साथ साथ हापी न्यू येर 2020 भी लिखती चेगा, मुझे विश कीचे और अपना खयाल रखे, नमस्कार.